नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में मैं आप सभी को अपने इंडोर गार्डन के कुछ ऐसे पौधों से मिलवाने वाला हूं जो कि बहुत ही खूबसूरत देखने में लगते हैं और बहुत ही कलरफुल लुक जो है गार्डन के अंदर ऐड करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक अगर देखेंगे तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगी, साथ ही साथ आपको नए-नए पौधों के बारे में जो है वो जानने को मिलेगा। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आ जाती है तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ मेरे वो दोस्त जो मेरी इस वीडियो पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो दोस्तों, अगर इंडोर गार्डन की बात करी जाती है तो इंडोर गार्डन के अंदर हम जो भी पौधे ऐड करते हैं वो उनकी कलरफुल लीव्स के कारण जो हैं ऐड करते हैं, क्योंकि इनके अंदर फ्लावर्स तो नहीं आते हैं, लेकिन इनकी खूबसूरत पत्तियां जो होती हैं ये किसी भी फ्लावर्स को मात देने के लिए काफ़ी होती हैं। सबसे पहला पौधा जो आप सभी को मैं बताना चाहूँगा बहुत ही फेमस है। इसको गमलों में लगाकर आप इंडोर रख सकते हैं, अगर आप ग्राउंड पर लगाते हैं तो आप इसको आउटडोर रख सकते हैं। ये है आपका क्रोटॉन। क्रोटॉन देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है, साथ ही साथ इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ भी देखने को मिल जाएंगी आपको। यहाँ पर मेरे पास क्रोटॉन के ये दो पॉट जो हैं ये गोल्डन डस्ट के हैं। बहुत बड़ा हो चुका है मेरा ये पौधा और इसके अंदर जो कलरफुल लीव्स हैं वो इतना प्यारा लुक देती हैं गार्डन को कि देखते ही बनता है। और बात करी जाए मेरे इन पौधों की तो बहुत ही हेल्दी हैं ये, इनके अंदर खूब अच्छी से ग्रोथ भी है। तो पहला आप जो है क्रोटॉन को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर ये दो पौधे मैंने क्रोटॉन के और लगाए हुए हैं। इनकी पत्तियाँ खूब बड़ी-बड़ी हैं, मेरी हथेली से भी ज़्यादा बड़ी-बड़ी पत्तियाँ हैं इनकी। और साथ ही साथ इन पत्तियों का जैसे जैसे ये पत्तियाँ पुरानी होती हैं इनके अंदर बड़ा ही प्यारा सा लुक आता है, बहुत ही कलरफुल ये देखने में लगती हैं। ये दोनों ही पौधे जो हैं इनका कलर वेरिएशन बिल्कुल एक जैसा है, बस पत्तियों का ये जो डिज़ाइन है कुछ अलग है। अगला पौधा जो मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा ये है सेफ्लेरा। सेफ्लेरा की मेरे पास दो वैरायटी हैं और बहुत अच्छी ग्रोथ है मेरे इन पौधों के अंदर। देखिए कितनी सारी नई नई पत्तियां यहाँ पर, ये देखिए दो तीन पत्तियां ये नई निकली हुई हैं और इसके बाद यहाँ साइड से जो है और नीचे से भी ये अंदर की साइड से भी खूब घना जो है वो हो रहा है। और थोड़ा दूर से अगर दिखाऊं तो थोड़ा बहुत प्यारा सा लुक जो है ये क्रोटॉन के साथ मिलकर दे रहा है। इसकी एक और वैरायटी जो मेरे पास है, ये इसकी पत्तियां थोड़ी छोटी-छोटी हैं, इसके अंदर भी खूब ग्रोथ हो रही है, नई-नई पत्तियां जो हैं वो आया कर रही हैं और बिल्कुल उसी के तरीके से वेरिएशन इनके अंदर भी है। ये दोनों ही वेरीगेटेड वैरायटी हैं। बाकी इसकी जो है वो नॉर्मल ग्रीन वैरायटी भी आती है वो, और वो भी देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है।
अगले जो पौधे हैं ये ड्रेसिना फैमिली से बिलोंग करते हैं। इन सभी को मैं एक साथ ही जो है आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ। ये पौधा जो आपके सामने है ये है ड्रेसिना महात्मा। मैंने इसके पत्ते ऊपर ऊपर के अभी देखिए क्लीन कर दिए हैं और नीचे मैंने फंगिसाइड का स्प्रे किया था तो उसके कुछ दाग धब्बे जो हैं वो नज़र आ रहे होंगे। और ये इसी का बेबी प्लांट है छोटा सा जो मैंने अभी जल्दी में रिपोर्ट किया है, तो बहुत अच्छी से ग्रोथ इसके अंदर भी चल रही है। अगला पौधा इसी फैमिली से जो है वो है ड्रेसिना विक्टोरिया। और ड्रेसिना विक्टोरिया का एक और छोटा पौधा मेरे पास है। छोटा क्या, दोनों की हाइट लगभग 19-20 का अंतर है और मैंने दोनों को इस तरीके से जो है पास-पास में ही रखा हुआ है। और इस गमले के अंदर जो नीचे रखा हुआ है इसमें नीचे पाए बने हुए हैं, इस वजह से स्टैंड पे नहीं आ पा रहा है। कुछ ना कुछ जुगाड़ करके जो है इनको स्टैंड पे रखने का करना पड़ेगा। इस फैमिली का जो अगला पौधा है ये है ड्रेसिना रिफ्लेक्सा या सॉन्ग ऑफ इंडिया, इसको आप दोनों नामों से जान सकते हैं। और इस पौधे की एक ये ग्रीन वाली वैरायटी भी देखने को मिलती है। कटिंग से इन सबको बहुत ही ईजिली प्रोपगेट किया जा सकता है। और इसकी कटिंग देखिए, मैंने इस वेरीगेटेड सॉन्ग ऑफ इंडिया की कटिंग यहाँ पर ये लगा रखी है और बहुत अच्छे से इसके अंदर ग्रोथ निकल के आ रही है। इसी की मैंने ग्रीन वाली जो वैरायटी इसकी मेरे पास है, इसकी कटिंग मैंने यहाँ पर देखिए ये लगा रखी है। तो दोनों की ही कटिंग जो है बड़े आसानी से लग जाती हैं और बिल्कुल जिस तरीके से प्रोपगेशन सॉन्ग ऑफ इंडिया का होता है, ड्रेसिना विक्टोरिया को भी आप सेम मेथड से प्रोपगेट कर सकते हैं। मैं भी अपने इस पौधे को कट करके जो है नया पौधा बनाऊंगा और कट करने के बाद ये साइड से नई ब्रांचेज भी जो है वो निकालेगा, दो तीन और ज़्यादा घना दिखेगा। ये तो बेबी प्लांट साइड से निकालता है, मेरे इसके अंदर तो अभी निकला हुआ है, लेकिन अभी मैं इसको निकालूंगा नहीं क्योंकि बार-बार निकालने से मेरे पौधे ख़राब हो जाते हैं। मुझे क्योंकि कट करने से थोड़ा फंगस वगैरह लगता है और फिर पौधे ख़राब होने लगते हैं। ये मैंने इसी का एक छोटा बेबी प्लांट एक और गमले में लगा लिया है। ड्रेसिना फैमिली का एक और पौधा जो मेरे पास है ये है ड्रेसिना मार्जिनाटा। बहुत ही खूबसूरत लगती हैं इसकी पत्तियां देखने में और मैंने इसको भी कटिंग से प्रोपगेट किया है। इसका मदर प्लांट बाहर लगा हुआ है, वो भी देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और इसकी मेरे पास एक ग्रीन और येलो वाली वेरीगेटेड वैरायटी है, वो भी देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है। मेरे पास अगला पौधा जो कि एक बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लांट है, ये है आपका डेफेनबाकिया। इसकी पत्तियां देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं, थोड़ा पॉइजीनियस होती हैं इसकी लीव्स। इसको डम केन के भी नाम से जाना जाता है। ऐसा माना जाता है अगर बच्चे या पालतू जानवर इसकी पत्तियों को खा लेते हैं तो उनकी ज़ुबान जो है वो थोड़ा फंस कर निकलती है, बोलने में थोड़ी दिक्कत होती है। तो इस वजह से जो है बच्चे अगर हो तो अवॉइड कर सकते हैं, बाकी बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। बहुत सारी वैरायटीज़ भी आप सभी को इसकी देखने को मिल जाएंगी।
अगला पौधा जो आप सभी को मैं इंट्रोड्यूस कराऊंगा ये है आपका पेंडानस का। पेंडानस बहुत ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। इसकी पत्तियां जो होती हैं वो सॉन्ग ऑफ इंडिया की पत्तियों से मिलती जुलती हैं, लेकिन दोनों का दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। बहुत ही खूबसूरत देखने में लगता है। इसको एक पाम के नाम से भी जानते हैं, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है, क्योंकि ये थोड़ा जब बड़ा होता है तो नीचे का लुक जो है, जो स्टेम होती है, वो एक पाम के जैसे देखने में लगती है। अगला पौधा जो मैं आप सभी को इंट्रोड्यूस कराऊंगा, और बाई चांस आज इसके अंदर बहुत ही प्यारे से फ्लावर्स भी आ रखे हैं, ये है आपका पिकॉक जिंजर। और इसका एक और भी नाम है, मैंने इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो भी शेयर कर रखी है। स्पेशली इसकी पत्तियां बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती हैं, ग्रीनरी को ऐड ही करती हैं, साथ ही साथ इनकी पत्तियों के ऊपर जो वेरिएशन होता है कलरफुल, ये बहुत ही प्यारा लगता है। और जब इसमें ये पिंक कलर का फ्लावर आ जाता है ना, तो एक अलग ही खूबसूरत लुक निकल के आता है। अगला पौधा जो मैं आप सभी को इंट्रोड्यूस कराऊंगा, ये भी बहुत कॉमन सा माना जाता है, लेकिन इसमें इतनी ज़्यादा वैरायटीज़ पाई जाती हैं कि अगर आप सारी वैरायटीज़ को लगा लें तो गार्डन सिर्फ सिंगोनियम से ही भर जाएगा। जी हाँ, ये सिंगोनियम है और सिंगोनियम की मेरे पास तीन वैरायटी हैं। एक ये एरोहेड है, नॉर्मल एरोहेड है, और एक ये पिंक और ग्रीन का एक टेक्सचर निकल के आता है। पुरानी पत्ती, नई पत्तियां जो आती हैं वो पिंकिश सी होती हैं और उसके बाद धीरे धीरे करके पिंक और ग्रीन का एक मिक्सचर बन जाता है। और यहाँ पर ये नीचे जो है इसमें ये ग्रीन पत्तियों के ऊपर रेड कलर की ये जो लाइनिंग्स होती हैं ये भी देखने में बहुत ही प्यारी लगती हैं। अगला पौधा जिसे मैं आप सभी को इंट्रोड्यूस कराऊंगा ये है कैलेथिया ऑर्नेटा। कैलेथिया की ही वैरायटी है, मैंने इसको ऑनलाइन मंगाया था और अभी देखिए जो है इसके अंदर ग्रोथ शुरू हो गई है। ये देखिए एक पत्ती इसके अंदर ये नई आ रही है। और एक मैंने इसका और ये भी मंगाया था, तो अभी इसके अंदर तो कोई ग्रोथ नहीं आई है, लेकिन जल्द ही ये ग्रोथ पर आ जाएगा क्योंकि ये भी हेल्दी है, थोड़ा पत्तियां इसकी पोंछनी है, गार्डन को इधर उधर करने में थोड़ा सा डिस्टर्ब ज़रूर हो गया है। तो कैलेथिया की और भी वैरायटी हैं जो वीडियो में आप सभी को आगे देखने को मिलेंगी। अभी मैंने कल ही रिपोर्ट किया है उनको। और अगला पौधा जो आप सभी के सामने है ये है फिलोडेंड्रॉन। फिलोडेंड्रॉन की तीन वैरायटीज मेरे पास हैं। एक ये ब्लैक वाली है जिसके पत्ते थोड़े ब्लैकिश से हो जाते हैं, और एक ये नॉर्मल वाली वैरायटी है। दोनों लगभग कुछ ना कुछ मिलते जुलते ज़रूर हैं, लेकिन दोनों के अंदर जो है वो डिफरेंस होता है। तो एक ये है, एक ये है, और एक इसकी नियॉन वाली वैरायटी जिसके पत्ते ये नियॉन कलर के होते हैं। तो मैंने इसको कट कर दिया था, जब मुझे पौधा मिला तभी मैंने इसको कट करके कटिंग से देखिए जो है मैंने एक पौधा तैयार कर लिया। और यहाँ पर देखिए ये ग्रोथ शुरू हो गई है। और ये वाला जो है मेन स्टेम जो लगाई थी इसके अंदर भी देखिए ये नई पत्ती अब खुलने वाली है।
तो फिलोडेंड्रॉन भी बहुत अच्छा ऑप्शन है और जैसा कि आप सभी को पता है बहुत ही बड़ी फैमिली है ये, तो इसके अंदर बहुत सारी वैरायटीज़ भी आप सभी को मिल जाएंगी। अगला पौधा है रिबन ग्रास का। रिबन ग्रास जैसा कि नाम से ही इसमें अंदर घास लगा हुआ है, तो बिल्कुल घास के जैसा ये ग्रोथ करता है, लेकिन पत्तियां देखने में बहुत ही प्यारी होती हैं और इस तरीके से काफ़ी खूबसूरत लुक ये गार्डन को देता है। इसी के साथ साथ इससे मिलता जुलता ही एक पौधा और स्पाइडर प्लांट मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा। स्पाइडर प्लांट भी देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। अभी मैं मेरे गार्डन के न्यू एडिशन है, तो बहुत अच्छे से ग्रोथ इनके अंदर तो नहीं हुई है, लेकिन देखने में बहुत ही प्यारे लगते हैं ये। जब ये अच्छे से ग्रोथ कर लेगा तो काफ़ी खूबसूरत लुक जो है वो गार्डन को देगा। अगला जो मैं नाम लूँगा बहुत ही ऑर्डिनरी है, पर्पल हार्ट। गार्डन के अंदर अगर आप मिक्स एंड मैच करके पौधे लगाना चाहते हैं और इनकी पर्पल कलर की पत्तियों से आप कोई खूबसूरत सा लुक देना चाहते हैं तो पर्पल हार्ट बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। मैंने आज कुछ कटिंग्स जो हैं, मेरे ये कोलियस की ब्रांच टूट गई थी तो मैंने इसी के अंदर डाल दी है। तो पर्पल हार्ट बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगला पौधा मैं आप सभी को ये सजेस्ट करूँगा, आसानी से मिल भी जाएगा, कटिंग से आसानी से लग भी जाता है। इसके अलावा अगला पौधा जो मैं आप सभी को सजेस्ट करूँगा ये है बोट लिली की तीन वैरायटीज़। एक ये ट्राई कलर है, एक ये नॉर्मल छोटे पत्तियों वाली, पीछे इसमें पर्पल कलर का लुक निकल के आता है, और एक ये बड़ी बड़ी पत्तियों वाला पौधा। ये बिल्कुल आपके नॉर्मल के जैसे ही देखने में लगता है, लेकिन इसकी पत्तियां नॉर्मल से ज़्यादा बड़ी होती हैं। अगला ऑप्शन जो मैं आप सभी को दूंगा ये है पाम की अलग अलग वैरायटीज़। जैसा कि यहाँ पर ये मेरा चाइना पाम है, मैंने इसको 12 इंच के गमले के अंदर लगाया हुआ है और बहुत ही बड़ा सा पौधा हो गया है। दो गमले हैं मेरे पास इसके। इसके अलावा पाम की मेरे पास एक और वैरायटी है जो कि खासकर गमलों में ही बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है देखने में। ये है आपका लेडी पाम या रेफिस पाम, बहुत ही ज़्यादा देखने में प्यारा लगता है और एक बहुत ही खूबसूरत लुक गार्डन के अंदर ऐड करता है। अगले जिस पौधे से मैं आप सभी को इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ वो है आपका कोलियस। कोलियस की पत्तियाँ बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगती हैं और इतनी ज़्यादा वैरायटीज इसकी मिलती हैं कि आप शायद गिनते थक जाएंगे। इनकी एक एक पत्तों की जो लंबाई है वो मेरे हथेली के बराबर हो गई है और कटिंग से बहुत ईजिली प्रोपगेट हो जाता है। कहीं से भी अगर इसकी किसी भी वैरायटी की कटिंग मिल जाए तो आप इसको कटिंग से ज़रूर प्रोपगेट करके नया पौधा इससे तैयार कीजिए। दोस्तों अगला पौधा जो आप सभी के सामने है ये आपको काफ़ी ऑर्डिनरी सा लगेगा, ऐसा लगेगा कि ये तो मेरे घर के आसपास बहुत ज़्यादा उग जाता है, लेकिन जब आप इसको खूबसूरती के साथ गार्डन का एक कोना दे देंगे तो ये ऑर्डिनरी सा आपका जो पौधा है ये बहुत ही स्पेशल बन जाता है। बहुत ही देखने में प्यारा लगता है। कलरफुल लीव्स इसकी गार्डन के अंदर बहुत ही प्यारा और लुक और कलर जो है वो ऐड करती हैं। तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, आप डेविल बैकबोन को अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं।
अगला जो पौधा आप सभी के सामने है ये है सजानिया का। ये इसके अंदर जो नई लीव्स आती हैं यहाँ पर मैं आप सभी को दिखाऊंगा, क्योंकि मैंने अभी इसको हाल में रिपोर्ट किया था तो ऊपर से मैंने पिंच कर दिया है। देखिए ये सारा पिंच किया हुआ है, जितनी भी ब्रांचेज हैं सभी को मैंने पिंच किया है। तो इसके अंदर देखिए यहाँ से ग्रोथ आ गई है। तो इसकी नई पत्ती जो आती है वो बड़ी ही कलरफुल ऑरेंज कलर की होती है और जब पूरा पौधा ऑरेंज और ग्रीन का एक मिक्सचर बनता है तो देखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। तो इसको आप ज़रूर ऐड कीजिए। ये आपका पिंक एग्लोनिमा है, बहुत ही प्यारा लगता है देखने में। इसको कैटरीना के नाम से भी जाना जाता है। और ये आपका सिल्वर डस्ट एग्लोनिमा है, बहुत ही प्यारा ये भी देखने में लगता है। और ये आपका लिपस्टिक एग्लोनिमा है। इसके मेरे पास दो पौधे हैं, जब मैं लेके आया था उसी समय में मैंने सेपरेट करके दो बना लिए थे। तो ये तीन वैरायटीज़ मेरे पास एग्लोनिमा की हैं। कुछ मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया है, लेकिन बहुत ही जो कुछ खास वैरायटीज़ हैं वो नहीं मिल पाई हैं। और अभी हाल में ही मैंने कैलेथिया की ये वैरायटीज़ ऐड की हैं। एक ये है, मैंने इसको रिपोर्ट कर लिया है, कल ही मैंने रिपोर्ट किया है। तो गमला थोड़ा गंदा सा है, इसको साफ़ करना पड़ेगा। ये मैंने पूरी रूट बॉल ओपन कर दिया था क्योंकि रेड मिट्टी के अंदर लगा हुआ था और रेड मिट्टी के साथ आपका ये कोकोपीट जो होता है मिलाकर, तो मैंने रूट बॉल को ओपन करके इसको अच्छे से रिपोर्ट कर दिया है और इसके अंदर से छोटे-छोटे प्लांट भी निकाल लिए हैं। ये देखिए, मैंने ये दूसरे वाले पौधे से ये इसको निकाला है और इससे इसको निकाला है। तो ये शौक में कुछ ज़्यादा है, I hope कि ये एक दो दिन में रिकवर कर लें। और ये वाला भी देखिए जो है अभी शौक में है। तो ये कैलेथिया की अलग-अलग वैरायटीज आप ऐड कर सकते हैं, हालांकि ये सही हो जाएंगे, एक दो दिन लगेगा। आज मौसम भी बहुत ज़्यादा गर्म है, धूप इतनी ज़्यादा तेज़ हुई है तो ह्यूमिडिटी कुछ कम है, पर ये ठीक हो जाएंगे क्योंकि मैंने इसको गार्डन का सबसे ठंडा हिस्सा दे रखा है, जहाँ पर धूप या ब्राइट लाइट सिर्फ थोड़ी बहुत पहुँचती है। ये है आपकी पोथोज की वैरायटी, ये है आपका एंजॉय पोथोज, जो कि देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। खासकर आप अगर पॉट में लगाकर इसको ट्रेल नहीं कराना चाहते हैं तो ये वैरायटीज़ बहुत ज़्यादा आपके लिए अच्छी हैं। इसके बाद मेरे पास नियॉन पोथोज की बहुत सारी वैरायटीज़ हैं। एक ये है, मैंने छोटे-छोटे इसकी कटिंग्स जो हैं वो कई सारी लगा रखी हैं। वहाँ पर साइड में भी देखिए एक कटिंग इसकी जो है वो दिख रही है, ये वाली। और हैंगिंग बास्केट में भी मैंने इसको लगाया हुआ है। यहाँ पर देखिए ये हैंगिंग बास्केट है इसकी, नियॉन पोथोज की, तो बहुत ही ज़्यादा देखने में प्यारा लगता है। और इसके अलावा मैंने मनी प्लांट के ये दो पॉट रखे हुए हैं। ये आपका नॉर्मल गोल्डन पोथोज है जो आपको अक्सर ही देखने को मिल जाएगा। तो बहुत ज़्यादा ये भी देखने में प्यारा लग रहा है। अगला जो आप एडिशन कर सकते हैं ये है आपका रबर प्लांट, जिसको फाइकस इलास्टिका के नाम से भी जाना जाता है। अभी इसको मैंने कहीं पर वो नहीं दिया है और इस वजह से भी नहीं दिया है क्योंकि अभी मेरा ये ट्रिपल लेयर का एक स्टैंड जो है इसकी डेंटिंग पेंटिंग का काम चल रहा है, तो कुछ पौधे अभी आपको नीचे दिख जाएंगे, लेकिन धीरे धीरे करके इनको भी एक प्रॉपर स्पेस जो है वो मिल जाएगा। टर्टल वाइन बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ये देखिए, ये मेरा टर्टल वाइन है, पूरा जो है वो पॉट के अंदर से और यहाँ नीचे तक जो है वो लटक रही है। देखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारी लग रही है। मेरे पास बहुत ज़्यादा है टर्टल वाइन। और ये आपका है, कैमरे पे कुछ लाइट सी पड़ रही है तो ठीक से निकल के व्यू नहीं आ रहा है। बाकी ये आपका जो है इसकी चिड़िया कुछ पत्तियां नोच नोच के ले जाया करती हैं, तो इस वजह से कुछ पत्तियां सूखी भी हुई हैं। बाकी ये वांडरिंग जू है, ये भी देखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। स्नेक प्लांट भी मेरे पास जो है वो अलग-अलग वैरायटीज़ कई सारी हैं। मैंने अभी एक न्यू भी ऐड किया है। तो ये जो है आपकी यहाँ पर डॉफ वाली वैरायटी है और ये साइड में जो है ये बहुत ही बड़े-बड़े पत्ते जिनके होते हैं वो वाली हैं। और मैंने इसकी एक वेरीगेटेड वैरायटी अभी हाल में ऐड की है और एक मेरे पास पुराना था तो उसके अंदर ग्रोथ नहीं थी, अब जाकर वो धीरे-धीरे करके ग्रोथ पर आ रहा है। तो ये है मेरे गार्डन के कुछ कलरफुल प्लांट्स जिनको आप भी अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं। कैसी लगी मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.